नमो बुधाय मित्रों, कि आप जानते हैं कि भगवान गौतम बुध को ज्यान कैसे प्राप्थ हुआ? आज मैं आपको भगवान गौतम बुध की ऐसी अनोखी कहानी सुनाने जा रहा हूँ, जिससे आपको इस प्रसन का जवाब मिल जाएगा कि गौतम बुध को ज्यान कैसे प्राप्थ हुआ ये रोचक कहानी कुछ इस तरह से है भगवान गौतम बुद्ध ग्यान प्राप्थी के लिए घोरतप में लगे थे उन्होंने सरीर को काफी कष्ट दिया या तराएं की घने जंगलों में कड़ी साधना की पर आत्म ग्यान की प्राप्थी नहीं हुई एक प्राप्थी निरास होकर बुद्ध सोचने लगें मैंने अभी तक कुछ प्राप्थी नहीं किया है अब आगे क्या कर पाऊंगा निरासा अभिश्वास के इन्नाकरात्मक भावों ने उन्हें आशर सकीत कर दिया कुछ ही छड़ोबाद उन्हें प्यास लगे थी वह थोड दियर बाद उठकर जील के पास गई अपना सारा सरे जील के पानी में भीगोया और फिर बाहर आकर पानी जारने लगी ऐसा वह बार बार करने लगी बुद्ध सोचने लगे इस गिलहरी का प्रयास कितना मुर्खता पूड़ है क्या कभी यह इस जील को सुखा सकेगी तो मैं अपना प्रयास नहीं छोड़ूंगी अंता ही छोटी सी गिलहरी ने भगवान गौतम बुद्ध को अपने लच्छे मार्ग से बिश्दित होने से बचा लिया वह सोचने लगे जब यह नन्ही गिलहरी अपने लगू सामर्थ से जील को सुखा देने के लिए दिल दोस्तों वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में ज़रू बताईएगा और वीडियो को लाइक करके सेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके आप मेरा और मोटिवेशन लेवल बढ़ा सकते हैं ताकि ऐसे ही वीडियो मैं लाता रहू कि अरुआ देने करके में मेंटे ड्वीडियो का रहूंगा और भर वीडियो का रहूंगा या रहूंगा जाओ।